Hello guys, welcome back to this channel. आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक analog clock using H T M L, C S S and JavaScript. इस clock में मैंने कोई भी इमेज यूज़ नहीं करी है, ये clock मैंने स्क्रैच से डिज़ाइन करी है। आप देख सकते हैं ये clock वर्क कर रही है। हम आ जाते हैं अपने वी एस कोड में, ये आ गया वी एस कोड। हम अपनी Files बना लेते हैं सबसे पहले H T M L, C S S और JavaScript फाइल, जिसमें हमारे कोड्स सेपरेट रहेंगे। ये आ गई हमारी एच टी एम एल फाइल और CSS के लिए बनाते हैं स्टाइल डॉट सी एस एस और एक बना लेते हैं अपनी JavaScript के लिए। ये हमारी JavaScript फाइल आ गई है, इसमें हम JavaScript Code रहेगा। हम अपनी एच टी एम एल फाइल में आ जाते हैं और सबसे पहले बॉयलर प्लेट कोड लगाते हैं। ये आ गया हमारा बॉयलर प्लेट कोड। मैं जूम कर लेती हूँ। अब हमारा टाइटल लिखते हैं यहाँ पर, जो हमारे पेज में ऊपर आपको दिख, दिखाई देता है। ये आ गया Analog Clock, टाइटल हो गया हमारा। अब आ जाते हैं हमारे बॉडी टैग में। इसमें मैं एक क्लास लूँगी, क्लास को हम डॉट से डिनोट करते हैं, तो मैं लूँगी डॉट कंटेनर और इसके अंदर मैं एक और क्लास लूँगी डॉट Clock. हमारी क्लास आ गई है। मैं आपको इसे रन करके दिखा देती हूँ यहीं पे, जिससे आपको कोड और डिज़ाइन एक साथ शो होता रहेगा। ये देखिए, ये हमारा डिज़ाइन आपको यहाँ शो होगा। हम लेते हैं एक्सपैंड टैग और उसमें लूँगी मैं एक बोल्ड टैग। इसमें हमारा लिखेंगे वन, वन से ट्वेल्व तक इसमें सारी मार्किंग होंगी। अब मैं इसे कॉपी कर लेती हूँ। मैंने इसके लिए ऑल्ट शिफ्ट और डाउन एरो की यूज़ करी है और मैं इसमें सारे चेंजेस जल्दी जल्दी कर देती हूँ। देखिए ट्वेल्व तक ये सारी हमारे clock की नंबरिंग आ जाएंगी वन टू ट्वेल्व। आप देख सकते हैं ये यहाँ आ रही है। अब आ जाते हैं हम अपनी CSS को स्टाइल करने के लिए। सबसे पहले लिंक टैग यूज़ करके अपनी CSS फाइल को अटैच कर देते हैं अपनी HTML से। ये आ गई हमारी CSS फाइल। हम CSS में आ जाते हैं और ये आ गई हमारी CSS फाइल। सबसे पहले मैं सारे एलिमेंट्स में मार्जिन और पैडिंग ये दोनों ज़ीरो कर देती हूँ। डिफ़ॉल्ट मार्जिन और पैडिंग हमेशा हमारे एलिमेंट्स में होता है, वो हट जाएगी और फिर हम अपनी पैडिंग और मार्जिन सेट करेंगे। बॉक्स साइजिंग ले लेती हूँ, बॉर्डर बॉक्स। ये कुछ डिफ़ॉल्ट स्टाइलिंग होती है जो आपको कर लेनी चाहिए स्टार्टिंग में। और ले लेते हैं फॉन्ट फैमिली। मैं सेंसरीफ यूज़ कर रही हूँ, आप गूगल फॉन्ट्स भी इंपोर्ट कर सकते हैं। और अब मैं अपनी बॉडी को स्टाइल करती हूँ। सबसे पहले बॉडी। मुझे ये clock अपने सेंटर में चाहिए पेज के, तो मैं यहाँ पे फ्लेक्स बॉक्स यूज़ करूँगी, तो डिस्प्ले फ्लेक्स कर देती हूँ। देखिए अब जस्टिफाई कंटेंट सेंटर करूँगी, जिससे हमारी clock हॉरिजॉन्टली सेंटर होगी। और देखिए सेंटर में आ गई है। अलाइन आइटम से ये हमारी वर्टिकली सेंटर होगी। ये अभी नहीं होगी क्योंकि हमने अभी हाइट नहीं दे रखी है। मैं अपनी हाइट दे लेती हूँ, मैं मिनिमम हाइट दे देती हूँ इसे, दैट इज़ हंड्रेड वी एच। ये देखिए ये सेंटर में आ चुकी है हमारी clock, आप देख सकते हैं। अब इसको एक बैकग्राउंड कलर भी दे देती हूँ मैं, hash tag two one two one two one. ये देखिए मैं इसका कलर, सारे एलिमेंट्स का डिफ़ॉल्ट कलर वाइट कर देती हूँ क्योंकि मेरा बैकग्राउंड ब्लैक है। ये देखिए अब विजिबल होगा। अब हम स्टाइल करते हैं अपने कंटेनर को। देखिए इसकी पोजीशन, मैं कंटेनर लिया है मैंने, इसकी पोजीशन मैं रिलेटिव करूँगी क्योंकि मुझे आगे clock को, ये नंबरिंग को स्टाइल करना है, उनकी पोजीशन एब्सोल्यूट लेके स्टाइल करूँगी, इसीलिए इसकी पोजीशन clock कंटेनर की मैंने रिलेटिव रखी है। अब स्टाइल करते हैं हमारे clock को। ये हमारी clock है, डॉट clock, और इसे स्टाइल करते हैं। इसमें मैं पहले विड्थ लेती हूँ इसकी 300 पिक्सल, मुझे क्योंकि सबसे पहले अपना आउटर बॉर्डर बनाना है इसमें एक सर्कल। इसकी हाइट और विड्थ आ गई। बॉर्डर रेडियस इसकी 50% कर देती हूँ जिससे सर्कल आ जाएगा। अभी आपको शो नहीं हो रहा है क्योंकि इसमें मैंने कोई कलर नहीं दिया है अभी तक। मैं पहले सबसे पहले इसे कलर देती हूँ। बी सी जी लिखेंगे आप तो बैकग्राउंड कलर आपको शो हो जाएगा। ये देखिए अब मैं लिखती हूँ आर जी बी ए। मैंने एक आर जी बी वैल्यू ली है, आप चाहें तो एच एस एल या फिर कोई हेक्स कोड भी लिख सकते हैं। मैं प्रेफर करती हूँ हेक्स कोड या आर जी बी वैल्यू। आप नाम भी लिख सकते हैं, बट बेस्ट प्रैक्टिस होती है कि आप हेक्स कोड या आर जी बी वैल्यू यूज़ करें इंस्टेड ऑफ नेम। बॉर्डर ले लेते हैं, यहाँ पे मैं एक बॉर्डर ले रही हूँ टू पिक्सल सॉलिड, और मैं इसी आर जी बी वैल्यू को कॉपी कर लेती हूँ। हाँ, मैं इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी चेंज करूँगी, पॉइंट टू फाइव। ये देखिए अब आपको बॉर्डर भी दिख रहा है और बैकग्राउंड कलर भी। बैकग्राउंड कलर की ओपेसिटी में थोड़ी चेंज करना चाह रही हूँ, पॉइंट थ्री ज़्यादा ही हो गई, पॉइंट वन ही ठीक है। हम्म। अब हम इसे एक बॉक्स शेडो दे देते हैं, जिससे आपको एक शेडो दिख जाएगी पूरे बॉर्डर के अराउंड। मैं इसको भी एक ब्लैक का शेड दे रही हूँ। अभी तो इसकी इंटेंसिटी आपको बहुत ज़्यादा दिख रही है शेडो की। मैं इसको थोड़ा लाइट करूँगी। मैंने एक वाइट कलर में लिया, देखिए इंटेंसिटी इसकी मैं पॉइंट नाइन रखूँगी। देखिए आपको इसके चारों तरफ एक बाउंड्री दिख रही होगी, वो हमारी शेडो है। देखिए अब आ जाते हैं हम अपने ये जो हमारी नंबरिंग है Clock की, हमें इसे स्टाइल करना है सबसे पहले। अब मैं क्या करती हूँ, मुझे इसे स्टाइल करना है ना, तो मैं स्पैन टैग को स्टाइल करती हूँ। अपने Clock के स्पैन को ले लेती हूँ और इसकी पोजीशन सबसे पहले एब्सोल्यूट करूँगी। और अब मेरे को इसे रोटेट कराना है तो मैं ट्रांसफॉर्म को रोटेट करूँगी और मैं इसमें एक inbuilt calc C A L C calc function use करूँगी। ये एक इनबिल्ट फंक्शन है जो हमें हमारी वैल्यू कैलकुलेट करके देता है, आप गूगल करके देख सकते हैं। यहाँ मैंने लिया है थर्टी डिग्री। ये थर्टी डिग्री क्यों लिया है मैं आपको बताती हूँ। देखिए हमारा एंगल पूरा सर्कल कितने डिग्री का होता है, थ्री सिक्सटी डिग्री का, और हमारी नंबरिंग कितनी है Clock की, ट्वेल्व। तो थ्री सिक्सटी अपॉन ट्वेल्व कितना हो गया, दैट इज़ थर्टी डिग्री. इसीलिए ये मैंने थर्टी डिग्री लिया है। इसे हटा देती हूँ और अब मैं इसे मल्टीप्लाई करूँगी एक वेरिएबल से। आप देखेंगे मैं वेरिएबल, मैं अपनी इस वेरिएबल को HTML में ही डिफाइन करूँगी। सबसे पहले तो मैं multi functional multi cursor functionality add कर देती हूँ। आप ऑल दबाकर जहाँ जहाँ कर्सर लेके जाएंगे वो आपका मल्टी कर्सर आ जाएगा और आप एक साथ ऐड कर सकते हैं वहाँ पे। मैंने स्टाइल लिया है। सबसे पहले मैं एक वेरिएबल बनाऊंगी आई के नाम से और उसमें अभी मैंने वन रखा है, मैं चेंज कर देती हूँ। मैं आपको सारे चेंजेस करके दिखा देती हूँ जल्दी से। ये हमारा वेरिएबल आ चुका है, हर नंबरिंग के लिए मेरा वेरिएबल आ चुका है। मैं इस वेरिएबल को डायरेक्ट अपने CSS में यूज़ कर सकती हूँ, या तो मैं अलग अलग स्टाइल करती, मैंने यहाँ पे एक साथ यूज़ कर लिया है। देखिए कैलकुलेटर फंक्शन क्या करेगा, थर्टी डिग्री ये रोटेट कर रहा है और ये वेरिएबल लेगा। अगर वन है तो सबसे पहले उठाएगा वन को, तो one into thirty is thirty.
ऐसे उठा के चेंज कर देगा। अब इंसेट ले लेते हैं ट्वेल्व। अगर इंसेट नहीं देंगे आप तो ये रोटेट नहीं होगा। ये देखिए सारे नंबरिंग्स आ चुकी है। अब मैं इसे टेक्स्ट अलाइन सेंटर करूँगी सबसे पहले, क्योंकि ये सारे सेंटर में नहीं है। ये देखिए सेंटर में आ चुके हैं। अब अभी भी ये सारे सेंटर में तो आ चुके हैं, अपनी अपनी पोजीशन ले ली है इन्होंने, लेकिन ये अभी भी सही नहीं है। मुझे अभी भी जो हमारा बीट है उसे स्टाइल करना पड़ेगा। देखिए अभी जैसे मैंने अपना ट्रांसफॉर्म फंक्शन यूज़ करा है ऊपर, ऐसे ही मैं इसकी नंबरिंग को स्टाइल करने के लिए भी यूज़ करूँगी। जो हमारा बी टैग है मैं इसको स्टाइल करती हूँ। देखिए ये हमारा क्लॉक स्पैन ले लिया मैंने, ये हमारा बी टैग। अब इसको स्टाइल करते हैं। इसकी पोजीशन मैं एब्सोल्यूट रखूँगी, नहीं इसकी पोजीशन रहने देते हैं, ट्रांसफॉर्म करते हैं हम। मैं रोटेट ही करूँगी। मैं रोटेट इसीलिए अब यहाँ पे माइनस थर्टी डिग्री इसलिए रोटेट कर रही हूँ जिससे जितने भी नंबरिंग्स है, जो जैसे हमारा ट्वेल्व है वो आपको सीधा दिख रहा है, बाकी सारे रोटेट है अपने थोड़े से एंगल से। मैं उनका angle minus thirty degree rotate कर दूँगी, देखिएगा वो बिल्कुल लाइन में आ जाएगा। अभी नहीं हुआ है क्योंकि अभी इनकी डिस्प्ले ब्लॉक है, मैं इनकी डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक कर दूँगी। देखिए ये अपनी पोजीशन ले चुके हैं। अब अब लग रही है कि हमारी वॉच है अच्छी। इसका फॉन्ट साइज़ बढ़ा दे दें, थोड़ा सा ज़्यादा विजिबल होगा। ये देखिए अब हमारी वॉच लग रही है कुछ कि हाँ हमने एक वॉच डिज़ाइन करी है। अब एक काम करते हैं, हम अपनी हैंड्स क्लॉक की तीनों हैंड्स डिज़ाइन करते हैं। सबसे पहले इसके बीच में जो एक पॉइंट आएगा सर्कल, वो डिज़ाइन कर लेते हैं। क्लॉक के बिफोर में ये आ जाते हैं हम क्लॉक के बिफोर में। यहाँ पे सबसे पहले कंटेंट को तो एम्प्टी छोड़ देंगे क्योंकि हमें कोई कंटेंट नहीं लिखना है यहाँ पे। पोजीशन को एब्सोल्यूट करेंगे और इसकी विड्थ और हाइट दूंगी मैं एट पिक्सल, और इसको मेरे को सर्कल बनाना है इसलिए बॉर्डर रेडियस मैं इसकी फिफ्टी परसेंट कर दूंगी।
और अब इसको एक कलर देती हूँ, वरना ये शो नहीं हो रहा है। इसको मैं वाइट कलर दूंगी जो सेंटर पे शो होगा। देखिए यहाँ पे हमारा ये सर्कल आ चुका है। मुझे इसे सेंटर पे लाना है, तो अब मैं clock पे फ्लेक्स बॉक्स लगाऊंगी। सबसे पहले मैं फ्लेक्स बॉक्स मेरा फेवरेट है, मैं most of the time use करती हूँ उसे। इसकी डिस्प्ले फ्लेक्स करेंगे और जस्टिफाई कंटेंट करेंगे सेंटर, जिससे हॉरिजॉन्टली सेंटर में आ जाएगा। ये देखिए हॉरिजॉन्टली सेंटर में आ गया और अलाइन आइटम करते ही ये वर्टिकली भी सेंटर हो जाएगा हमारा डॉट। ये देखिए ये हमारी बिल्कुल सेंटर में आ चुका है। अब हम स्टाइल कर, अब अपनी हम हैंड्स बनाते हैं clock की, आवर मिनट और सेकंड हैंड्स तीनों को। हम आ जाते हैं पहले अपने HTML Code में। यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ अपनी हैंड्स के लिए कोड। सबसे पहले मैं लूँगी डॉट हैंड क्लास और इसमें एक आई टैग भी लूँगी और इसको मल्टीप्लाई करना है थ्री से। पहले मैं ग्रुप कर देती हूँ, वरना ये तीन बार आई तो आ जाएगा, हैंड नहीं आएगा। ये आप एमिट का शॉर्टकट है, यू कैन यूज़ दिस. ये देखिए, वरना मुझे तीन बार टाइप करना पड़ता, अब मुझे एक ही बार टाइप करना पड़ा। अब हम अपनी हैंड के आई को स्टाइल करते हैं। सबसे पहले ये हमारी आ गई हैंड क्लास, लेंगे हम डॉट हैंड और इसके आई टैग को सबसे पहले स्टाइल करेंगे। इसकी पोजीशन एब्सोल्यूट करनी है सबसे पहले। और अब करते हैं इसको एक बैकग्राउंड कलर देते हैं। सबसे पहले मैं अभी वाइट कलर ही ले रही हूँ, इसका कलर हम चेंज करेंगे बाद में। इनकी विड्थ देते हैं फोर पिक्सल और इनकी हाइट देते हैं, अभी मैंने सेवेंटी पिक्सल ले ली है, मैं अभी चेंज करूँगी, आप देखिएगा। ये देखिए हमारी हैंड्स आ गई है, ये हमारी तीन हैंड्स आ गई हैं। ये तीनों आपको शो नहीं होंगी क्योंकि अभी ये ओवरलैप कर रही है। मैं इनको बॉर्डर रेडियस को एट पिक्सल कर देती हूँ, जिससे ये थोड़ी सी राउंडेड हो जाएगी। अब ये मुझे अपनी clock बिल्कुल ऊपर की साइड चाहिए, तो मैं अपनी हैंड को डिज़ाइन कर स्टाइल करती हूँ। अभी इसकी पोजीशन नीचे की तरफ है, मुझे अभी ऊपर की तरफ चाहिए क्योंकि हमारी clock हमेशा ट्वेल्व की तरफ से स्टार्ट होती है, इसीलिए।
अब मेरे को इसे स्टाइल, यहाँ पे भी हम स्टाइल टैग यूज़ करेंगे, जैसे हमने हमारे स्पैन टैग में स्टाइल करा था ऐसे ही। यहाँ पे मैं एक कलर दे देती हूँ, क्योंकि मुझे या तो मैं कलर चेंज करती अपना एक एक हैंड के लिए, पहले आर हैंड के लिए, एक फिर मिनट हैंड के लिए, फिर सेकंड हैंड के लिए। मैंने अगर यहाँ पे स्टाइल कलर ले लिया है तो मुझे एक ही बार वेरिएबल बना लूँगी कलर, और वो वेरिएबल अपनी CSS में पास कर दूँगी। तो मुझे बार बार अपनी है, सारी हैंड्स को अलग अलग स्टाइल नहीं करना पड़ेगा, अलग अलग कलर पास नहीं करना पड़ेगा। यानी कि ये आ गया हमारे हैंड के लिए मिनट आवर और मिनट हैंड हो गई है। ये देखिए ये हमारी शो नहीं हो रही है, रुकिए, ये वाइट कलर हो गया। मैं आपको इस कलर को पहले वेरिएबल को पास करती हूँ CSS में। ये देखिए यहाँ पे पास करती हमारी हैंड्स को, सब हैंड, हमारी मिनट आवर और सेकंड हैंड को सबको अलग अलग कलर मिल जाएगा। अब हम सबसे पहले इसे सेंटर में लाते हैं ऊपर। इसको मैं पोजीशन को एब्सोल्यूट करूँगी सबसे पहले, और मुझे अब इसको सेंटर में लाना है तो मैं फिर से फ्लेक्स बॉक्स का ही यूज़ करूँगी। आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, पोजीशंस का यूज़ कर सकते हैं, ग्रिड का यूज़ कर सकते हैं, बट मैं फ्लेक्स बॉक्स यूज़ करती हूँ ज़्यादातर। और ये काम हम पोजीशन का यूज़ करके भी कर सकते हैं इजीली। ये देखिए हमारे बिल्कुल सेंटर में ऊपर की साइड आ गई है हमारी यहाँ। अभी आपको मिनट और आर एंड शो नहीं हो रही है, हमारी सिर्फ सेकंड हैंड शो हो रही है क्योंकि अभी वो ओवरलैप कर रही है। मैं आपको अब स्क्रिप्ट, हम JavaScript पे मूव करते हैं क्योंकि हमारी क्लॉक रेडी है। अब हमें मूव कराने के लिए JavaScript लिखनी पड़ेगी। मैं लिख लेती हूँ अपनी JavaScript फाइल, अटैच करती हूँ HTML से और आ जाते हैं CSS JavaScript code में। यहाँ पे हम आ गए हैं अपनी, मैं आपको बताती हूँ अब हम कैलकुलेट कैसे करेंगे कि हमारी मिनट, आवर और सेकंड हैंड जो है वो कितनी मूव करनी चाहिए। आपको यही नहीं पता अगर कि हमारी हैंड कितनी मूव करेगी तो आप मूव कैसे कराएंगे। ये देखिए ये हमारा पूरा एंगल कितना होता है, 12 से 12 तक 360 डिग्री, और हमारी हैंड्स कितनी होती हैं 12, तो 12 आवर्स में कितना एंगल बनता है 360 डिग्री का। अब अगर 12 आवर्स में 360 डिग्री का एंगल बना तो 1 आवर में कितना बनेगा, 360 बाय 12। ये आपने यूनिटरी मेथड आपको आता ही होगा। ये देखिए 360 बाय 12, ये हमारा एक आवर में एंगल बनेगा, दैट इज 30 डिग्री। तो एच आवर्स में कितना बनेगा हमारा एंगल, ये देखिए मैं 30 लिख देती हूँ यहाँ पे भी, थर्टी और एच आवर्स में कितना, वन आवर में थर्टी डिग्री बन रहा है तो एच आवर्स में कितना बनेगा? थर्टी एच डिग्री। ये हमारा आवर्स के लिए, एच के लिए हो गया। अब हमारी जब आर एंड मूव करती है तब हमारी मिनट हैंड में भी कुछ मूवमेंट होती है, वो हम बाद में कैलकुलेट करेंगे, लेकिन हमारी मिनट हैंड की वजह से और सेकंड हैंड की वजह से हमारी आर एंड में भी चेंजेस होते हैं। तो जो सेकंड हैंड होती है उसकी वजह से जितनी मूवमेंट होती है वो नेग्लिजिबल होती है, इसलिए मिनट हैंड का हम यूज़ करेंगे और देखेंगे उसकी वजह से कितनी मूवमेंट हुई हमारी हैंड में। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, हमने लिखा ना यहाँ वन आवर में थर्टी डिग्री हमारी क्लॉक रोटेट करती है, हमारी हैंड रोटेट करती है, तो वन आवर को मैं सिक्सटी मिनट लिख सकती हूँ। सिक्सटी मिनट में थर्टी डिग्री अगर मूव कर रही है, ये आप लोग समझ गए, अगर वन आवर में थर्टी डिग्री मूव कर रही है, मैंने उसे ही सिक्सटी मिनट लिखा है, सिक्सटी मिनट में थर्टी डिग्री, तो वन मिनट में कितना मूव कर रही है? Thirty by sixty, that is half degree, one by two. अगर वन मिनट में one by two degree move कर रही है तो हमारी जो हैंड है वो एम मिनट्स में कितना मूव करेगी? जो हमारी क्लॉक की सुई है एक मिनट में हाफ डिग्री मूव कर रही है, तो एम मिनट्स में वो M by two degree move करेगी। ये देखिए, तो हम ये ये जो हमारी एम मिनट्स, ये मिनट्स की में जो चेंजेस है वो हम अपनी आर एंड में भी अटैच कर देते हैं। देखिए तो ये है हमारा टोटल, जो हमारी घंटे वाली घड़ी है वो इतने टाइम घूमेगी। अब आ जाते हैं हम कैलकुलेट करने के लिए अपनी मिनट्स के लिए। सिक्सटी मिनट में हमें पता है कि हमारी घड़ी जब घूमती है सुई तो साठ मिनट में वो थ्री सिक्सटी डिग्री रोटेट करती है, तो एक मिनट में कितना करेगी? Three sixty by sixty, that is sixty six degree. एक मिनट में सिक्स डिग्री करी है तो एम मिनट्स में कितना करेगी? सिक्स एम डिग्री। ये आ गए हमारी मिनट के रोटेशंस आ गए हैं। आप देखिए ना ऊपर आप देख सकते हैं क्लॉक में। अब सेकंड्स के लिए कैलकुलेट करते हैं। जब सिक्सटी मिनट में घूम रही थी, अब सिक्सटी सेकंड में पूरी सुई को जब घूमती है सिक्सटी सेकंड में थ्री सिक्सटी डिग्री, वन सेकंड में कितना रोटेट करेगी? Three sixty by sixty, that is six degree एक सेकंड में। और हमारे एस सेकंड में कितना मूव करेगी? Six S degree.
ये आ गई हमारी आवर्स के लिए, ये आ गई हमारे मिनट्स के लिए और ये सेकंड्स के लिए हमने रोटेशन निकाल ली है। अब हम एक काम करते हैं, अपनी JavaScript Code को लिखते हैं। सबसे पहले हम अपनी जो हमारी सारी हैंड्स हैं, सुई हैं, उनको एक आईडी दे देते हैं तीनों को। मैं मल्टीकर्सर functionality यूज़ कर रही हूँ और इनको एक आईडी दे देते हैं। इसको दे देते हैं आर, क्योंकि हमें ये सारी तीनों सुई हमारी JavaScript में चाहिए। इसको मिनट और इसको सेकंड, तभी हम इन्हें रोटेट करवा पाएंगे। तो मैं JavaScript में इन्हें ले लेती हूँ। Let H R is equals to document dot get element by I D का यूज़ कर रही हूँ मैं। आप क्लास भी लगा सकते हैं या टैग नेम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने आईडी ले ली है, ये आ गई हमारी आर, और मैं इसे ही कॉपी करके मिनट्स और सेकंड्स के लिए यूज़ कर लेती हूँ। आ गई मिनट के लिए और कुछ चेंज करके दिखाती हूँ, ये सेकंड के लिए। तो अब हमारी तीनों हैंड्स हमारे पास आ चुकी हैं। अब एक काम करते हैं, हम सबसे पहले एक फंक्शन बनाते हैं डिस्प्ले टाइम। इसमें हम अपना JavaScript रोटेशन का पूरा कोड लिखेंगे, क्लॉक रोटेशन का, और मैं सेट इंटरवल यूज़ कर लेती हूँ। इसमें मैं पास कर दे कर दूँगी अपना फंक्शन और टाइम। फंक्शन पास कर दिया डिस्प्ले टाइम, और यहाँ मैंने थाउजेंड पास करा है, that is one milli one second, thousand milli second, one milli one second के बाद टाइम देगा। अब ले लेते हैं हमारी डेट। डेट हम लेंगे डेट क्लास से न्यू डेट, कैपिटल, ये याद रखिएगा डेट का कैपिटल डी कैपिटल है। अब ले लेते हैं डेट है हमारी, ये हमें डेट में हमारा डे भी देगा, हमारे आवर्स, मिनट्स, सेकेंड्स, मिली सेकेंड्स सब कुछ देगा, लेकिन हमें सिर्फ हमारे आवर, मिनट्स और सेकेंड्स चाहिए। तो हम उसमें से हमारे आवर्स, मिनट्स और सेकेंड्स डेट में से निकाल लेंगे। देखिएगा इसमें भी मैं फंक्शन का यूज़ करूँगी। सबसे पहले आवर ले लेते हैं, let H H is equals to date dot, ये हमारे जो वेरिएबल है मैंने वो लिया है, डॉट इसका फंक्शन होते हैं इसके गेट। देखिए सारे फंक्शन आपको यहाँ दिख जाएंगे। मैं लूँगी आवर्स, तो मुझे गेट आवर्स चाहिए, ये हमारे आवर्स हमारे एच एच वेरिएबल में आ जाएंगे। अब हम अपने ऐसे ही मिनट्स और सेकंड्स भी निकाल लेते हैं।
ये आ गए हमारे मिनट्स और ऐसे ही हम सेकेंड्स निकाल लेते हैं। S S is equals to date dot get आपको फ़ंक्शन दिख जाएँगे, याद करने की ज़रूरत नहीं है। आप गूगल भी करके देख सकते हैं। गेट सेकेंड्स ये आ गए। अब हमें रोटेशन अपनी कैलकुलेट कर, हमने कैलकुलेट करी थी ना, मैंने आपको समझाई थी, अब यहाँ पे हम कैलकुलेट भी कर लेते हैं। Let R rotation that is H rotation में एक वेरिएबल ले लिया, इसमें हमारी आर्स की रोटेशन आएगी। तो कितना था? थर्टी डिग्री तो थर्टी आवर्स थे। थर्टी आवर्स प्लस मिनट्स की वजह से जो था वो कितना था? M M by two minutes by two था ना? तो हमने एम एम वेरिएबल ले रखा है। अब मैं लूँगी मिनट्स के लिए रोटेशन। मिनट्स की रोटेशन कितनी है हमारी? सिक्स इंटू मिनट्स और हमारी ऐसी सेकंड की रोटेशन है सिक्स इंटू सेकेंड्स डिग्री। ठीक है, डिग्री हम अपने रोटेट वाले फ़ंक्शन में ही लिख देंगे। ये देखिए, अब मैं स्टाइल करती हूँ, इनको रोटेट कराती हूँ। सबसे पहले हमारी क्या है, आर एंड को लेते हैं, जिस जो वेरिएबल एच आर में स्टोर है। H R dot style dot transform. Style से हमारे सारे CSS के फ़ंक्शंस यहाँ पे आ जाते हैं। हमें हमें रोटेट कराना है, मैं बैक टेक्स्ट में ले रही हूँ। बैक टेक्स्ट आपको जो हमारा वन होता है उसके साथ में होते हैं, आप देख लीजिएगा। रोटेट यहाँ पे मैं लूँगी डॉलर और रोटेट में मुझे कितना रोटेट कराना है वो लिखना है ना, तो मुझे कितना रोटेट कराना है हमारी एच रोटेशन, तो मैं इसे डॉलर के अंदर लिख लेती हूँ, डॉलर एच रोटेशन। और यहाँ डिग्री भी मेंशन करना मत भूलिएगा, वरना आपकी क्लॉक रोटेट नहीं करेगी। एंड ये देखिए रोटेट होना स्टार्ट हो जाएगी। अभी आपको आवर्स की दिखी है, ऐसे ही आपको मिनट्स और सेकंड्स की भी दिख जाएगी। देखिए हमारी मिनट्स के लिए हमने वेरिएबल लिया था एम आई एन मिनट्स और एम रोटेशन पास करेंगे इसमें, और सेकंड के लिए सेकंड और एस रोटेशन। ये देखिए ये हमारी क्लॉक मूव कर रही है, हमारी क्लॉक बिल्कुल रेडी हो चुकी है। गाइस आप देख सकते हैं ये हमारी क्लॉक आ चुकी है, पूरी रेडी हो चुकी है। मैं एक काम करती हूँ, ये हमारा जो पॉइंट है एंड्स का सेंटर पॉइंट, इसको ऊपर लेके आती हूँ। ये आपको नीचे दिख रहा है। पहले तो अपनी क्लॉक्स जो है ना उनकी हाइट चेंज करती हूँ मैं। ये देखिए जैसे हमने अपनी कलर चेंज करे थे, ऐसे ही सब क्लॉक्स, सब हैंड्स की सारी सुई जो है सबकी हाइट अलग अलग रखूँगी मैं, क्योंकि अभी ये सेम हाइट की है।
लेट से मैंने इनकी हाइट ले लेती हूँ और मैं इन्हें CSS में ही CSS में स्टाइल ना करते हुए मैं इनका वेरिएबल HTML में ही बना रही हूँ, वरना मुझे हर एंड को अलग अलग स्टाइल करना पड़ेगा। ये देखिए, ये हमारी सबकी, अभी मैंने वेरिएबल पास नहीं करा है तो आपको सबकी हाइट सेम ही दिखेगी। वेरिएबल ले लेती हूँ और अपने यहाँ पे जहाँ पे हमने हाइट रखी थी उससे वेरिएबल पास कर देते हैं वेर एच ए। ये देखिए डैश डैश एच। ये देखिए अब हमारी क्लॉक्स जितनी भी हैंड्स हैं तीनों, उनकी हाइट अलग अलग हो चुकी है। अब हमारी क्लॉक ज़्यादा अच्छी दिख रही है। हमारी जो आर एंड है इसकी हाइट मैं थोड़ी सी बढ़ाती हूँ, सेवेंटी फोर कर देती हूँ। टेन टेन पिक्सल का डिफरेंस हो गया है इनमें। ये देखिए, ये आपकी वर्किंग क्लॉक बिल्कुल रेडी है। अब मैं काम करती हूँ, सबसे पहले इसकी सेंटर पॉइंट को थोड़ा ऊपर की तरफ लाती हूँ। ये मैं जी इंडेक्स का यूज़ करिए करूँगी। इसका जी बाय डिफ़ॉल्ट जी इंडेक्स वन होता है, मैं इसका टू कर दूँगी। ये देखिए अब लग रहा है कि हमारी एंड्स मूव कर रही हैं, बिल्कुल वर्किंग क्लॉक आपको दिख रही है। ये हमारी क्लॉक रेडी है। इसमें हमने कोई इमेज यूज़ नहीं करी है, बिल्कुल स्क्रैच से हमने अपनी क्लॉक बनाई है। अब गाइस प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। And thank you for watching this video.